नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, JRF 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई दो हिंदी साहित्य का इतिहास और अन्य गद्य विधाएं पढ़ रहे हैं और इसमें हमने जो आपका भक्तिकाल है उसको शुरू किया है और भक्तिकाल के अंतर्गत हमने राम काव्य को पूरा कंप्लीट कर लिया था और कृष्ण काव्य के भी लगभग लगभग हम अंतिम पड़ाव पर हैं। इसके आखिरी जो संप्रदाय निरपेक्ष कृष्ण भक्त कवि हैं उनके बारे में हम आज discuss कर रहे हैं और इससे पहले जितने भी आपके अष्टछापी कवि थे उनके बारे में हमने discuss कर लिया है और अलग-अलग जो संप्रदाय थे कृष्ण भक्ति के संबंध में उन संप्रदायों के बारे में भी हमने विस्तार से बातें कर ली थी। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें भी चेक कर सकते हैं। इकाई दो के नाम से हमारी जो प्लेलिस्ट है बनी हुई है। आज हम पढ़ रहे हैं देखिए संप्रदाय निरपेक्ष जो कृष्ण भक्त कवि प्रमुख माने जाते हैं मीराबाई और रसखान के बारे में, और ये परीक्षा के रिगार्डिंग बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं दोनों ही, कवि और ये कवित्री। इनसे प्रश्न पूछने की संभावना हमेशा ही रहती है, हिंदी से रिलेटेड आप चाहे किसी भी परीक्षा में बैठें। तो चलिए बिना देर के शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और सबसे पहले हम देख लेते हैं मीराबाई के जन्म क्या क्या है और इनकी जो प्रमुख काव्य कृतियाँ कौन-कौन सी हैं और किस तरीके की भक्ति मीराबाई की रही है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर संप्रदाय निरपेक्ष कृष्ण काव्य के अंतर्गत ये दोनों कवि और कवित्री आते हैं। पहली बात यह है कि संप्रदाय निरपेक्ष जो काव्य है वो क्या है। इससे पहले आप लोग देखेंगे कि हमने अलग-अलग संप्रदायों के अंतर्गत अलग-अलग कवियों को पढ़ा। वल्लभ संप्रदाय में हमने जितने भी हमारे अष्टछाप के कवि थे उनको देखा। उसके बाद निम्बारक संप्रदाय के जो महत्वपूर्ण कवि थे उनके बारे में हमने पढ़ा और निम्बारक के अलावा जो आपका हरिदासी संप्रदाय था, गौड़ीय संप्रदाय था और राधा वल्लभी जो संप्रदाय थे उनके बारे में हमने विस्तार से बातें वहाँ पर कर ली थी। लेकिन कुछ एक जो कवि ऐसे हुए हैं हिंदी साहित्य में जिन्होंने इन जितने भी संप्रदाय मैंने अभी आपको बताए इन संप्रदायों में न रहकर, इनके बंधनों में बंधन बंद न बंध कर क्या किया उन्होंने, अलग स्वच्छंद तरीके से रचनाएं रची और बिल्कुल स्वतंत्र रूप से उन्होंने काम किया है। तो कौन-कौन से वो कवि हैं दो, मीराबाई और रसखान। देखिए संप्रदाय निरपेक्ष जो कवि हैं वो कौन से कवि कहलाए जिन्होंने संप्रदाय विशेष में न बंध कर राधा कृष्ण की लीलाओं का स्वतंत्र भाव से वर्णन किया। तो ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दी। देखिए ऐसे कवि जिन्होंने कृष्ण की भक्ति के लिए किसी संप्रदाय का सहारा नहीं लिया, उन्होंने स्वतंत्र रूप से ही कृष्ण की लीलाओं का वर्णन किया। जो चीज़ उन्हें ठीक लगी उसी चीज़ को उन्होंने ग्रहण किया। आप देखते हैं कि किसी संप्रदाय में क्या है, युगल उपासना का वर्णन है, किसी में सिर्फ राधा का वर्णन है। तो इस तरीके की जो बात है, इन्होंने इस बात को नहीं माना। इन्होंने अपने तरीके से स्वतंत्र रूप से साहित्यिक रचनाएं रची और उनके जो कृष्ण भक्ति के जो पद हैं वो गाए। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं संप्रदाय निरपेक्ष कृष्ण काव्य के बारे में कि जो संप्रदाय निरपेक्ष कवि हैं वे Rasakhan और meera ही माने जाते हैं। और जितने भी आपको ग्रंथ मिलेंगे, जित-, जितनी भी आपको अपनी किताबें मिलेंगी, वहाँ पर इन दोनों का ही जिक्र आपको देखने को मिलेगा। अगर सबसे पहले बात की जाए जन्मकाल के आधार पर, तो देखिए पहला जो स्थान आता है इसमें ये आता है मीराबाई का। तो देखिए मीरा, इनका जो जन्म है ये बहुत ही विवादास्पद है अपने आप में, क्योंकि कुछ एक बुक्स में मीरा का जन्म 1504 बताया जाता है और 1516 में इसको क्या बताया जाता है, कुछ एक किताबों में 1516 बताया जाता है। हालांकि कुछ एक किताबों में ये चीज़ भी है कि 1516 में इनका विवाह हो गया था। लेकिन इनके जन्म से रिलेटेड प्रश्न बनने की संभावना बहुत कम है, तो इसलिए यहाँ पर भी जो मैंने डेट रखी है ये कोई ऐसी बिल्कुल इसको ऑथेंटिक हम एक तरीके से मान भी सकते हैं, नहीं भी मान सकते, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पुस्तक के आधार पर माना जाए तो ये 1516 ठहरती है, लेकिन अन्य पुस्तकों में देखें तो वहाँ पर इसको 1504 बताया गया है। तो इसमें आपने कंफ्यूज नहीं होना है, जन्म से रिलेटेड मीराबाई से प्रश्न बनने की संभावना बहुत कम है। ठीक है, अगर देखिए यहाँ पर लिखा है कि मीरा का जो जन्म है मेड़ता के निकट कुटकी गांव में हुआ और राजस्थान, आपने सिंपली याद रखना है इतना कि मीरा का जन्म कहाँ हुआ था, राजस्थान में हुआ था। कुछ एक चौकड़ी मानते हैं, कुछ एक कुड़की गांव मानते हैं, तो ये दो गांव आपने याद रखने हैं। यहाँ पर मैंने कुड़की लिख दिया है, कुड़की गांव में इनका जन्म हुआ था। और ये राठौर वंश की मेड़तिया शाखा के प्रवर्तक राव दूदा के पुत्र राव रतन की पुत्री थी। तो देखिए मीरा के संबंध में क्या चीज़ कही जाती है कि ये किसकी पुत्री थी, राव रतन की पुत्री थी। और राव रतन कौन थे, वे थे राव दूदा के पुत्र। और राव दूदा कौन थे, ये थे आपके राठौर वंश की मेड़तिया शाखा के प्रवर्तक। तो मेड़ता में जो, जो शाखा बनी उसके प्रवर्तक किसको माना जाता है, राव दूदा को माना जाता है। तो राव दूदा का देखते हैं आपकी रोल जो आपकी मीरा थी उनके ऊपर बहुत ज़्यादा माना जाता है कि जो मीरा ने कृष्ण भक्ति की ओर अपनी जो प्रवृत्ति दिखवाई वो किसके चलते थी, उसके दादा के चलते थी, क्योंकि उसके जो दादा थे वो बहुत ही धार्मिक और उच्च विचारों वाले व्यक्ति माने जाते हैं और वे वैष्णव संप्रदाय के साथ थे, मतलब वैष्णव संप्रदाय से उनका संबंध था। और माना यह जाता है कि बचपन से ही जब उनके वो सानिध्य में रही तो दादा से ही उन्होंने भक्ति की जो, कृष्ण भक्ति की जो एक प्रवृत्ति थी वहाँ से ही उन्होंने अपना ली थी। और इसलिए माना जाता है कि उनके हृदय में कृष्ण के प्रति जो अनन्य आस्था थी वो राव दूदा की छत्र छाया में रहकर ही उत्पन्न हुई थी। तो ये चीज़ भी कई बार परीक्षा में पूछी जा सकती है कि मीरा ने जो कृष्ण भक्ति की, कृष्ण के प्रति जो आस्था थी वो कहाँ से उनके उनके लिए वो कहाँ से मिली, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है कि दाद जो उसके दादाजी थे राव दूदा, उनसे ही उनको क्या मिली थी, ये प्रेरणा मिली थी कृष्ण भक्ति की। क्लियर है? तो ये दो चीज़ें महत्वपूर्ण है। उनके पिता कौन थे, राव रतन की ये पुत्री थी। और एक चीज़ यहाँ पर और है कि उसके बाद यहाँ पर वो मैं लिखना भूल गया हूँ कि जो मीरा थी उनके जो गुरु किसको माना जाता है, ये रैदास जी को माना जाता है, ठीक है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं मीरा का जो वैवाहिक जीवन था वो कैसा रहा। मीरा का जो विवाह देखिए ये चित्तौड़ के राजा राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र भोजराज से हुआ था। तो भोजराज ये भी याद रखना है क्योंकि कई बार परीक्षा में पूछा जा सकता है कि इनका इनके साथ क्या संबंध था। क्यों? क्योंकि मीरा के जो रिलेटिव्स थे या जितने इसके सगे संबंधी थे, आप देखते हैं कि इनके जो देवर थे, नीचे नाम भी लिखा है विक्रम सिंह, तो इन्होंने इनको अनेक यातनाएं दी। वो क्यों दी, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि इनका जो विवाह बहुत कम उम्र में हो गया था राणा सांगा के जो ज्येष्ठ पुत्र थे भोजराज से, लेकिन माना यह जाता है कि सात वर्ष की के पश्चात ही उनके पति का स्वर्गवास हो गया था। जैसे ही उनको विवाह के सात साल हुए थे और इनका स्वर्गवास हो गया था। और उसके बाद जब उनके पति का स्वर्गवास हो गया था तो मीरा क्या ने क्या किया, सती ना होकर ईश्वर की भक्ति में लीन रहना उचित समझा, ठीक है। क्योंकि मीरा क्या मानती थी, वो ईश्वर को ही अपना पति मानती थी। और इसी के चलते आप देखते हैं आगे कि मीरा ने अपनी जो भक्ति मानी है वो किस तरीके की मानी है, माधुर्य भाव की भक्ति मानी है। और माधुर्य भाव की भक्ति के अंतर्गत क्या करते हैं हम कि वहाँ पर हम अपने जो ईश्वर है उसको अपने प्रियतम या पति के रूप में मानना शुरू कर देते हैं। और यही चीज़ मीरा भी मानती थी कि मेरे ईश्वर कौन है, मेरे पति कौन है, मेरे ईश्वर ही हैं, मैं उनको ही अपना सर्वे सर्वा मानती हूँ। और इसीलिए इन्होंने सती होना इनकार किया। और दूसरी चीज़ ये है कि मीरा जो है उच्च घराने से थी और उच्च घराने में ही इनका विवाह हुआ था, ठीक है। और जब वो निम्न जाति के लोगों के साथ और बिल्कुल दूसरे लोगों के साथ बैठ के कृष्ण की भक्ति में लीन होती थी, इसी के चलते जो इनका परिवार था उससे थोड़ा सा वो रुष्ट थे, थोड़ा क्या बहुत रुष्ट थे। आप देखते हैं कि कई बार इनको विष खिलाना, विष देने की भी कोशिश की गई, साजिश की गई, लेकिन इनको प्रभु के ऊपर कहा जाता है कि इतनी आस्था थी कि विष का भी इनके ऊपर कोई असर नहीं होता था, ठीक है। तो जैसे ही सांगा की मृत्यु हुई थी, राणा सांगा की, उसके पश्चात क्या हुआ था कि विक्रम सिंह ने इनको अनेक यातनाएं और अनेक कष्ट दिए, लेकिन मीरा तब भी विचलित नहीं हुई। और उसके पश्चात इनके जो मायके वाले थे उन्होंने इन्हें वापस बुला लिया, लेकिन ये कहाँ चली गई थी, द्वारिका चली गई थी। और वहीं पर द्वारिका में जाकर ही इन्होंने आखिर में क्या किया, रणछोड़ दास जी के मंदिर में अपना जो आखिरी समय बिताया और वहीं पर इनका इनका देहावसान हो गया लगभग पंद्रह सौ अट्ठावन या तिरसठ के आसपास, ये भी माना जाता है। लेकिन निश्चित कोई तारीख या निश्चित कोई सन इसमें भी मालूम नहीं है कि कब इनका जो है निश्चित मृत्यु हुई थी। तो आखिरी समय में ये किस जगह पर रही, ये चीज़ पूछी जा सकती है कि द्वारिका के रणछोड़ जी के मंदिर में इन्होंने अपना आखिरी समय बिताया और वहीं पर इनकी मृत्यु मानी जाती है। इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है। और दूसरा प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि किस व्यक्ति ने मीरा को अनेक यातनाएं दी थी। हो सकता है आपको ऑप्शन में राव रतन दिया जाए, विक्रम सिंह दिया जाए, राणा सांगा दिया जाए, या फिर आपको भोजराज विकल्प में देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि इनका ताल्लुक मीरा से था किसी न किसी तरीके से। क्लियर है? तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है, मीराबाई के जीवन से रिलेटेड चीज़ें कई बार परीक्षा में पूछी जाती हैं। चलिए आगे अब हम देख लेते हैं मीरा के संबंध में जो और महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। देखिए मीरा की भक्ति और उनका जो रचना संसार है उसके बारे में हम चीज़ें और जान लेते हैं। देखिए मीराबाई की उपासना की अगर हम बात करें कि इनकी जो भक्ति थी वो किस तरीके की थी, माधुर्य भाव की थी। और आप देखते हैं कि ये वाला प्रश्न अगर आप हिंदी की कोई भी परीक्षा देने जाएंगे वहाँ पर अक्सर इस चीज़ को पूछा जाता है। दस में से आप ये मान के चलिए पाँच या छः बार इस प्रश्न को ज़रूर कहीं ना कहीं पूछा जाता है किसी न किसी परीक्षा में। तो माधुर्य भाव की भक्ति क्या होती है, ये मैंने आपको पहले बता दिया कि जहाँ पर क्या करते हैं, अपने प्रियतम या पति के रूप में किसी ईश्वर को मानना हम शुरू कर देते हैं, तो वही आपकी माधुर्य भाव की भक्ति कहलाती है। और मीरा ने भी अपनी भक्ति के लिए किस भाव को अपनाया था, माधुर्य भाव को अपनाया था। ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है मीरा के संबंध में। दूसरी चीज़ है देखिए, इस भाव की उपासना में रहस्य का समावेश रहता है और इसी रहस्य की वजह से ही मीरा के काव्य पर सरगुण और निर्गुण दोनों साधनाओं का क्या माना जाता है, प्रभाव माना जाता है। ठीक है, रहस्यवादिता के कारण ही क्या माना जाता है कि इनमें निर्गुण के भी भाव हैं, निर्गुण का भी इसमें प्रभाव है। क्लियर है? रहस्य का मतलब है जहां पर क्या हम ईश्वर के प्रति आस्था दिखाना शुरू कर देते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ भी क्या बनाती है इनको, निर्गुण और सगुण। हालांकि हम यहाँ पर अभी क्या पढ़ रहे हैं कि जितने भी ये कवि हम पढ़ रहे हैं ये सब के सब क्या हैं, सगुण कृष्ण भक्त काव्यधारा के अंतर्गत हम पढ़ रहे हैं। लेकिन उसमें पढ़ते पढ़ते हम कहाँ पर पहुँच गए थे, हम पहुँच गए थे संप्रदायों में आने वाले विभिन्न कवियों के बारे में हमने पढ़ा, लेकिन उसके भी आगे हम बढ़ गए थे जहां पर हम आज पढ़ रहे हैं। देखिए संप्रदाय निरपेक्ष कवि, और संप्रदाय निरपेक्ष में इन्होंने तभी तो इनको कहा कि ये संप्रदाय निरपेक्ष है। और निरपेक्ष का मतलब है जैसे हमारा भारतवर्ष क्या है, एक धर्म निरपेक्ष है, जहां पर सब धर्मों को रहने और धर्म को मानने की क्या है, आज़ादी है। तो इसी तरीके से भी इनको भी प्रत्येक संप्रदाय में जो जो चीज़ें इनको ठीक लगी वो इन्होंने अपनाई, चाहे वो निर्गुण की बात हो चाहे सगुण की बात हो। तो ये सारी चीज़ें मीरा में दिखती हैं और रहस्य का समावेश इसमें देखने को मिलता है इनकी भक्ति में। क्लियर है?
नेक्स्ट है देखिए कि मीराबाई की जो भाषा है वो राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा है। तो ये भी महत्वपूर्ण चीज़ है, कई बार परीक्षा में इसको भी पूछा जाता है तीन चार पंक्तियों में कि इनमें से सही कौन है या गलत कौन है। मीराबाई की जो भाषा है देखिए राजस्थानी मिश्रित ब्रज भाषा है, लेकिन इसके अलावा भोजपुरी, पंजाबी, गुजराती, राजस्थानी अलग अलग भाषाओं के शब्द भी इनकी भाषाओं में मिलते हैं। तो ये भी इनकी भाषा की एक महत्वपूर्ण विशेषता मानी जाती है मीरा के बारे में। कौन कौन सी मैंने बताई, भोजपुरी, पंजाबी और आपका गुजराती, तो इनके भी शब्द इसमें मिलते हैं इनकी भाषा में। क्लियर है। बात करें अगर हम मीराबाई के जीवन और काव्य की, तो देखिए इनका जो जीवन है और इनका जो काव्य है ये सबसे बड़ा यथार्थ विरह है। इनके जीवन और काव्य का सबसे बड़ा यथार्थ किसको माना जाता है? देखिए विरह को माना जाता है। विरह इसलिए कि सात वर्ष बाद ही पति की मृत्यु हो गई और ईश्वर से मिलने के लिए भी मान लीजिए मानो एक तरीके से इनकी आत्मा जो है विरहिणी आत्मा की तरह तड़प रही थी। इसीलिए ये मानते हैं कि मीराबाई का जो जीवन और काव्य है वो क्या है, सबसे बड़ा उसका जो यथार्थ है, सच्चाई है उसकी, वो क्या है, वो विरह है कि उनका पूरा का पूरा जीवन विरह में ही बीता। ठीक है, प्रभु के विरह में या फिर पहले पति के विरह में, तो दोनों चीज़ें हैं देखिए ये जीवन में भी और काव्य में भी। स्वाभाविक सी बात है, अगर किसी के जीवन में विरह होगा तो वो किस अपने काव्य में भी उसी चीज़ को ही दर्शाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए कि प्रमुख जो इनकी पंक्ति मानी जाती है विरह से संबंधित, घायल की गति घायल जाने और न जाने कोई। तो ये वाली पंक्ति भी कई बार परीक्षा में पूछी जाती है कि ये किसकी पंक्तियां हैं, तो ये हैं मीराबाई की पंक्तियां। तो ये थी महत्वपूर्ण चीज़ें मीराबाई की भक्ति और रचना संसार के बारे में। अब हम देख लेते हैं मीराबाई की जो प्रमुख रचनाएं हैं वो कौन-कौन सी हैं। हालांकि इनकी अधिकतर जो रचनाएं हैं वो नहीं मानी जाती हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने इनकी जो प्रमुख रचनाएं मानी हैं वो चार, जो मैंने यहाँ पर रंगीन कर दी हैं, देखिए थोड़ा सा उनको ब्लू करके। तो इनकी जो पहली रचना है गीत गोविंद टीका, फिर नरसी जी का मायरा, राग सोरठा और राग गोविंद, ये इनकी प्रमुख रचनाएं मानी जाती हैं मीराबाई की। और हम देखते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास में सिर्फ इनकी चार रचनाएं मानी हैं, लेकिन इसके अलावा इनकी जो महत्वपूर्ण और रचनाएं मानी जाती हैं वो हैं देखिए मलार राग, सत्यभावानुरुसनम और मीरा की गरबी और रुक्मणी मंगल, ये भी इनकी प्रमुख रचनाएं मानी जाती हैं। लेकिन महत्वपूर्ण जो इनकी रचनाएं हैं वो ये ऊपर वाली चार ही रचनाएं मानी जाती है, जिसमें गीत गोविंद टीका, नरसी जी का मायरा, राग सोरठा और राग गोविंद, ये परीक्षा में पूछी जाती हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। कई बार आप देखते हैं कि इन रचनाओं को पूछा जाता है कि इन रचनाओं का संबंध किस से है, हालांकि ज़्यादा नहीं है और इसको याद रखना भी कोई मुश्किल बात नहीं है, तो इसलिए आपने इनको सिंपली याद रखना है। और इनके बारे में इतनी ही चीज़ें उपलब्ध होती हैं कि इन रचनाओं के अंतर्गत इनमें क्या चीज़ें इन्होंने रखी हैं वो भी कहीं विस्तार से वर्णित हमें नहीं मिलता है। ठीक है, और अन्य जो महत्वपूर्ण चीज़ है देखिए कि मीराबाई के जो पद हैं वो किस नाम से स्फुट पद प्रकाश, देखिए आगे जो महत्वपूर्ण चीज़ है कि मीराबाई के पद नाम से इनके जो स्फुट पद प्रकाशित हुए हैं, मतलब इनके जितने भी पद मिले हुए हैं वो किस में है, देखिए मीराबाई के पद शीर्षक से वो प्रकाशित हैं। तो प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि मीरा के जो स्फुट पद हैं वो किस नाम से प्रकाशित हैं, Meera ke pad, मीराबाई के पद या मीरा पदावली, इस तरीके से आपको विकल्प दिए जा सकते हैं। तो ये वाली पंक्ति भी आपको बहुत ज़रूरी है याद रखना कि मीराबाई के पद नाम से इनके जो स्फुट पद हैं वो प्रकाशित हुए हैं। स्फुट पद का मतलब क्या है, उनका मतलब यही है कि जो इनके प्राप्त हैं, मतलब उपलब्ध हैं, उन्हीं को क्या कहा जाता है, स्फुट पद। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कि मीरा ने वियोग श्रृंगार के साथ साथ शांत रस का भी प्रयोग किया है। ठीक है, तो ये चीज़ आपने इस तरीके से याद रखनी है कि वियोग जिसके जीवन में पीड़ा, दुख, दर्द हो तो वो क्रोधित ना होकर क्या होता है, शांत ही होता है। ठीक है, अपने में ही रहता है। तो यही चीज़ में किस में है, मीरा के काव्य में भी देखने को मिलता है कि इन्होंने शांत रस का प्रयोग किया है और इसका जो भाव है देखिए शांत रस का कौन सा है आपका, निर्वेद। ठीक है ना, तो ये चीज़ें भी आपने याद रखनी है मीरा के संबंध में। महत्वपूर्ण चीज़ें थी जो जो वो मैंने आपको बता दी कि इनकी जो प्रमुख रचनाएं कौन सी हैं और इनके जीवन काल से संबंधित जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, किन से इनको शिक्षा मिली थी, है ना, रैदास जी से, और इनकी जो प्रमुख कृतियाँ कौन कौन सी हैं, ठीक है, इनके दादाजी कौन थे, इनके पति कौन थे, ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। क्लियर है। और इनकी भक्ति के संबंध में भी पूछा जाता है कि इनकी किस तरीके की भक्ति थी। तो ये हो गई मीरा के बारे में पूरी चीज़ें। इसके अलावा कुछ चीज़ें अगर मुझसे छूट गई हों तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जितनी भी चीज़ें आप यहाँ पर इस लेक्चर में पढ़ रहे हैं उनको आप रिकलेक्ट करना चाहते हैं तो आप क्विज़ देने आ सकते हैं, हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं। जितने भी हमारे प्रश्न यहाँ से बनते हैं इस लेक्चर से, उन सब प्रश्नों को हम discuss करते हैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में, तो आप वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा और साथ ही साथ दूसरी जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो भी हम वहाँ पर discuss करते हैं। और पीडीएफ अगर आप चाहिए होगी इस लेक्चर की तो आपको वो भी वहाँ पर उपलब्ध करवा दी जाएगी। तो चलिए अब हम देख लेते हैं रसखान के बारे में। रसखान दूसरा महत्वपूर्ण नाम संप्रदाय निरपेक्ष कवियों में माना जाता है। और रसखान के जन्म के संबंध में देखिए अगर हम देखें तो इनका जो जन्म माना जाता है 1533 ईस्वी में, ठीक है, और इनकी मृत्यु कब हुई थी, 1618 में। तो मतलब ये क्या थे, मीरा से थोड़े से छोटे माने जाते हैं, ठीक है। और मूल नाम की अगर हम बात करें, देखिए इनके, इनका जो मूल नाम था, जब वास्तविक नाम था सैयद अब्राहिम। तो प्रश्न बनने की संभावना यहाँ से थोड़ी ज़्यादा है कि इनका मूल नाम क्या था। देखिए ये है रसखान। अगर हम बात करें रसलीन की, तो रसलीन कौन थे, ये रीतिकालीन कवि हैं। देखिए उनका मूल नाम भी कुछ ना कुछ इन इनसे ही मिलता जुलता था। देखिए सैयद गुलाम अली, ये था रसलीन का नाम। लेकिन जो रसखान है इनका मूल नाम है सैयद अब्राहिम। एक है सैयद अब्राहिम, दूसरा है सैयद गुलाम अली। तो गुलाम अली कौन है, ये है रसलीन जी, ठीक है।
ये चीज़ें आपने याद रखनी है और ये कंफ्यूजिंग चीज़ें होती हैं, आप चाहें तो इसको नोट कर सकते हैं। और यहीं पर बच्चे क्या है, गलती कर बैठते हैं कि हाँ ऐसा मैंने पढ़ा था कुछ रसलीन या रसखान, तो सैयद सैयद दोनों में लगा है, अब्राहिम, ठीक है, लेकिन दूसरे में क्या है, गुलाम अली है। ये चीज़ आपने याद रखनी है। क्लियर है। नेक्स्ट है देखिए दीक्षा गुरु, कि इनके गुरु कौन थे, ये थे गोसाई विट्ठलनाथ। तो गोसाई विट्ठलनाथ कौन थे, वही जो वल्लभ संप्रदाय के अंतर्गत आते थे और जिनके जो शिष्य आगे अष्टछापी कवियों में से चार कवि प्रमुख थे वो थे, ठीक है। और यही इनके दीक्षा गुरु माने जाते हैं गोस्वामी विट्ठलनाथ। देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी इनके बारे में क्या कहते हैं कि ये बड़े भारी कृष्ण भक्त और गोस्वामी विट्ठलनाथ के बड़े कृपा पात्र शिष्य थे। तो देखिए कृपा पात्र शिष्यों में इनको माना जाता है किसके, गोसाई विट्ठलनाथ के कृपा पात्र शिष्यों में रसखान जी को। और ये वाली पंक्ति मैंने यहाँ पर इसलिए रखी है क्योंकि जो हमारे अष्टछापी कवि हैं देखिए उनमें जो चार प्रमुख किसके माने जाते हैं, गोसाई विट्ठलनाथ के शिष्य माने जाते हैं। हो सकता है आपको रसखान के साथ उनका नाम जोड़ दिया जाए विकल्पों में और पूछ लिया जाए कि ये पंक्ति शुक्ल ने किसके संबंध में कही है। तो देखिए विट्ठलनाथ से आप कंफ्यूज मत हो जाना कि इनके चार शिष्य आपके कहाँ पर आते हैं, उसमें आते हैं आपके अष्टछापी कवियों में। तो ये बात इन्होंने रसखान के लिए कही है, ना कि अष्टछापी कवियों के लिए, ठीक है, कि उनमें क्या है, इनकी बड़ी भारी विशेषता है कृष्ण भक्ति और गोस्वामी विट्ठलनाथ के कृपा पात्रता। ये चीज़ किसकी है, रसखान के संबंध में है। नेक्स्ट है देखिए रामचरित मानस की कथा सुनने वाले प्रथम व्यक्ति भी कौन है, रसखान जी ही हैं। और गोसाई चरित जो मूल गोसाई चरित है देखिए उसमें ये चीज़ तुलसीदास द्वारा जो स्वरचित रामचरित मानस की कथा है देखिए उसमें कहा यह गया है कि सबसे पहले किसने सुनाई सुनी थी ये कथा रामचरित मानस की, पहले व्यक्ति रसखान ही थे। तो ये वाली बात भी बहुत महत्वपूर्ण है कि तुलसीदास ने रामचरितमानस सबसे पहले किसको सुनाया था, रसखान को सुनाया था। क्लियर है। आगे देखिए शाही खानदान से इनका संबंध माना जाता है। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। ये बात आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी साहित्य के इतिहास में मानते हैं। ये कहते हैं कि ये दिल्ली के एक पठान सरदार थे और इन्होंने अपनी जो इनकी प्रमुख रचना है देखिए प्रेम वाटिका, उसमें ही अपने को शाही खानदान का कहा है। उसका एक दोहा ये दे, देते हैं, हर एक किताब में आपको ये मिल जाएगा कि देखी गदरहित साहिबी दिल्ली नगर समान, तो उसमें ये चीज़ बताई गई है, ठीक है, प्रेम वाटिका के दोहे में। प्रश्न यहाँ से देखिए किस तरीके से बन सकता है इस वाली पंक्ति का या इस वाले महत्वपूर्ण बिंदु का। प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि रसखान ने स्वयं को शाही खानदान से किस ग्रंथ में माना है या किस रचना में माना है, तो नीचे इनकी आपको रचनाएं दे दी जा सकती हैं। तो इनकी जो महत्वपूर्ण रचना है प्रेम वाटिका, वहीं उसी में ही इन्होंने क्या माना है कि इनका संबंध किससे था, शाही खानदान से था। ठीक है, तो ये चीज़ इस तरीके से पूछी जा सकती है, आपने इसको याद रख लेना है। आगे देखिए कि रसखान के संबंध में भारतेंदु हरिश्चंद्र क्या कहते हैं। तो ये कहते हैं कि जो प्रसिद्ध पंक्ति है ये भी परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी है, कई बार ये परीक्षाओं में पूछी गई है। इस मुसलमान इस मुसलमान हरिजनन पर केतिन हिंदू वारिये, कि इस मुसलमान पर मैं कितने ही हिंदुओं को वार दूं। ठीक है, ये बात कौन मानते हैं, ये कहते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र जी। किसके संबंध में, रसखान के संबंध में। तो ये वाली पंक्ति भी आपने याद रखनी है, अभी ये परीक्षा में पूछी गई थी हाल ही में। ठीक है, चलिए आगे अब हम देख लेते हैं रसखान के रचना संसार के बारे में कि इनकी प्रसिद्ध कृतियाँ कौन कौन सी हैं और क्या इनके बारे में अन्य जो विचारक हैं, अन्य जो चिंतक हैं, वो क्या मानते हैं। तो देखिए, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो रसखान के संबंध में कही जाती है वो ये कही जाती है कि इनका जो सवैया छंद में कृष्ण लीला का गान करने वाले ये प्रथम कवि माने जाते हैं। देखिए, ये भी महत्वपूर्ण चीज़ है कि सवैया छंद में कृष्ण लीला का गान किसने किया था, सबसे पहले रसखान ने किया था। देखिए, इस संबंध में विश्वनाथ त्रिपाठी क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि जितने सरस, सहज, प्रवाहमय सवैये रसखान के हैं उतने शायद ही किसी अन्य कवि के हों। रसखान का कोई ऐसा सवैया नहीं मिलता जो उच्च स्तर का न हो। तो देखिए, इनके सवैयों के संबंध में अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग चीज़ें कही हैं। जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी जिनको परीक्षा में पूछे जाने की संभावना थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। जो आचार्य विश्वनाथ त्रिपाठी जी हैं, जिनका हिंदी साहित्य का जो सरल इतिहास इन्होंने लिखा है, इसमें ये चीज़ इन्होंने लिखी है कि जितने सरस, सहज, प्रवाहमय सवैये रसखान के हैं उतने किसी के नहीं हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, देखिए ये एक चीज़ क्या मानते हैं, ये मानते हैं कि और कृष्ण भक्तों के समान इन्होंने गीति काव्य का आश्रय न लेकर कवित सवैयों में अपने सच्चे प्रेम की व्यंजना की है। तो ये चीज़ भी कौन मानते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी साहित्य के इतिहास में मानते हैं। और ये वाली पंक्ति भी पूर्व में पूछी गई थी Ugc net या फिर दूसरी प्रतियोगी परीक्षाओं में। ठीक है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर रख दिया है। ये रसखान के संबंध में इन्होंने बातें कही हैं। देखिए, डॉक्टर नगेंद्र हिंदी साहित्य के इतिहास में ये मानते हैं कि स्वच्छंद काव्यधारा के प्रवर्तक कौन हैं, ये रसखान जी ही हैं। क्लियर है। तो ये तीन जो महत्वपूर्ण आलोचक हैं उनके कथन, उनके बारे, रसखान के बारे में क्या हैं वो मैंने आपको रख दिए हैं कि ये ये चीज़ें इनके संबंध में ये मानते हैं। आगे अब हम देख लेते हैं इनकी जो प्रमुख रचनाएं कौन-कौन सी हैं। तो देखिए, अगर हम इनकी प्रमुख रचनाओं की बात करें तो इनकी जो प्रमुख कृतियां मानी जाती हैं, सबसे पहले है इसमें देखिए सुजान रसखान, ठीक है, जिसमें कितने हैं, 214 स्फुट छंदों का ये संग्रह माना जाता है। तो देखिए 214 जो स्फुट संग्रह हैं इनमें से क्या क्या हैं, एक सौ इक्यासी सवैये हैं, सत्रह कवित, बारह दोहे और चार सोरठे माने जाते हैं इसमें। और इसमें इन्होंने क्या किया देखिए, इन छंदों का जो मूल प्रतिपाद्य क्या है वो है भक्ति, प्रेम और राधा कृष्ण की रूप माधुरी, वंशी मोहिनी एवं कृष्ण लीला संबंधी अन्य जो सरस प्रसंग इसमें देखने को मिलते हैं। किसमें? ये हैं आपके सुजान रसखान में। इसके अलावा जो प्रेम वाटिका है देखिए ये इनकी दूसरी महत्वपूर्ण कृति मानी जाती है और इसमें तिरपन दोहे हैं और तिरपन दोहों की इसको लघु कृति माना जाता है। तो प्रेम वाटिका के अंतर्गत देखिए इन्होंने क्या किया है कि जो राधा और कृष्ण के जो प्रेमोद्यान के माली और मालिन माना है इन्होंने इसमें, ठीक है, और उसी गूढ़ तत्व को उन्होंने जानने की कोशिश की है प्रेम वाटिका में। और प्रेम वाटिका में ही मैंने ये बात आपको पहले भी कही थी, उस उसमें इन्होंने खुद को क्या कहा है, शाही खानदान का कहा है, ठीक है। तो प्रेम वाटिका इनकी बहुत महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। क्लियर है। आगे है देखिए दान लीला। तो दान लीला ग्यारह छंदों का एक प्रबंध, पद्य प्रबंध है या आपका एक खंड काव्य है। तो ग्यारह छंद छोटा ही है, ये भी बहुत संक्षिप्त जिसको कहा जा सकता है। उसके अलावा अष्टयाम, तो अष्टयाम इससे पहले आपने नाभादास का पढ़ा था ना, भक्तमाल, ठीक है। यहाँ पर देखिए उसमें क्या था भक्तमाल में नाभादास का, उसमें आपका था जो राम की दिनचर्या का वर्णन। लेकिन यहाँ पर अष्टयाम है देखिए ये रसखान की है, इसमें क्या है, ये कृष्ण की दिनचर्या का वर्णन है। तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है कि कृष्ण की दिनचर्या का वर्णन किसमें होता है, अष्टयाम में होता है। और इसमें यह कहा जाता है कि श्री कृष्ण के प्रातः जागरण से लेकर के रात्रि शयन पर्यंत उनकी दिनचर्या एवं अलग अलग जो उनकी क्रीड़ाएं थी उसका वर्णन देखने को मिलता है अष्टयाम में। और अष्टयाम में इनके कई दोहे संकलित माने जाते हैं, ठीक है। तो ये इनके जो चार महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती हैं, लेकिन कुछ एक विद्वान इनके जो प्रमुख मानते हैं वो सुजान रसखान और प्रेम वाटिका, इनको ही प्रमुख मानते हैं, लेकिन जो उपलब्ध इनके हैं वो चार हैं, ठीक है। ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। और इनके प्रेम तत्व, जो ईश्वर के प्रति इनका प्रेम था देखिए, या फिर यूँ कहें संसार के प्रति या फिर जनमानस के प्रति इनका जो प्रेम था, उसको लेकर जो डॉक्टर नगेंद्र हैं देखिए ये क्या कहते हैं कि उनका उनका किनका, रसखान का प्रेम बड़ा सूक्ष्म, व्यापक एवं विशद है। तो ये चीज़ कौन मानते हैं, ये डॉक्टर नगेंद्र मानते हैं। कई बार ये पंक्ति पूछी जा सकती है परीक्षा में, आपने इसको भी याद रखना है क्योंकि छोटी सी पंक्ति है, बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है कि इनका जो प्रेम है देखिए, प्रेम वर्णन है वो बहुत ही सूक्ष्म, व्यापक एवं विशद है। सूक्ष्म मतलब बिल्कुल छोटा। देखिए पहली बात एक तरीके से ऐसा बोल रहे हैं कि ये सूक्ष्म, सूक्ष्म से इनका मतलब है कि ये क्या है, बारीकी से किसी चीज़ को समझता है। व्यापक है मतलब पूरे व्यापक पटल पर, और विशद है। तो ये तीनों चीज़ें इनमें समाहित कर ली किसने, डॉक्टर नगेंद्र ने रसखान के संबंध में। क्लियर है। तो ये हो गए इनकी जो प्रमुख रचनाएं थी। तो इसके अलावा रसखान की जो प्रसिद्ध पंक्तियां हैं देखिए वो कौन कौन सी हैं। अगर हम इनकी प्रसिद्ध पंक्तियों की बात करें देखिए जो ugc net की परीक्षा में जून 2019 में पूछी गई थी, कौन सी थी वो देखिए, तोरी माननी ते हियो फोरी मोहिनी मान। तो ये है इनकी प्रसिद्ध पंक्तियां। दूसरी पंक्ति कई बार नहीं देते हैं आपको, वो इसलिए नहीं देखते क्योंकि दूसरी पंक्तियों में उन्होंने अपना नाम रख दिया होता है। ठीक है, तो ये एक पहली जो ऊपर वाली पंक्ति है ये आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। आप याद रखने के लिए दोनों पंक्तियों को ही याद रखिए क्योंकि दूसरी पंक्ति से आपको पूरा क्लियर हो जाता है कि ये पंक्ति किसकी है। तो ये प्रेम वाटिका से ली गई इनकी महत्वपूर्ण पंक्ति है। देखिए, तोरी माननी ते हियो फोरी मोहिनी मान। तो देखिए जितने भी आपके जो ये कृष्ण भक्ति के कवि हैं उनकी जो ज़्यादातर पंक्तियां आपको देखने को नहीं मिलेंगी। क्यों नहीं मिलेंगी? क्योंकि जितने भी हमारे साहित्य इतिहास की पुस्तकें हैं वहाँ से ही प्रश्न पूछे जाते हैं। और आप देखेंगे, आप चाहे आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास उठा लीजिए, उसमें जितनी पंक्तियां दी हैं अगर आप उनमें से प्रमुख पंक्तियों को याद कर लेते हैं तो बहुत सारे प्रश्न आपके वहीं से ही कवर हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ से ज़्यादातर फोकस पंक्तियों वाले प्रश्नों के वहीं से किया जाता है। आप इस चीज़ को आजमा भी सकते हैं। ठीक है, तो आपने क्या करना है, जितने भी आपकी इतिहास वाली पुस्तकें हैं वहाँ पर जो महत्वपूर्ण पंक्तियाँ ही दी जाती हैं उनको आपने याद रखना है। ठीक है, तो ये जून 2019 में नेट की परीक्षा में पूछी गई थी। और इसके अलावा जो नीचे मैंने इनकी महत्वपूर्ण पंक्तियां रखी हैं देखिए, ये भी कहीं ना कहीं किसी न किसी परीक्षा में पूछी गई थी। तो सबसे पहले ये कहते हैं कि मोर पखा सिर ऊपर राखी हों, गुंज की माल गरे पहिरोंगी, ओढ़ी पीताम्बर ले लकुटी बन गोधन गवारनी संग फिरोंगी। ठीक है, तो ये वाली पंक्तियाँ भी किसकी हैं? रसखान की हैं। या लकुटी, ये वाली पंक्ति बहुत महत्वपूर्ण है, या लकुटी अरु कामरिया पर राजती हूँ पुर को तजी डारों। तो इसके अलावा देखिए आखिर वाली है, या मुरली मधुर की अधरा न अधरी न धरूंगी। ठीक है, तो ये सब की सब किसकी पंक्तियां हैं? रसखान की प्रसिद्ध पंक्तियां हैं। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इनको नोट डाउन कर सकते हैं, आप चाहें तो अपने फ़ोन का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कुछ भी आप कीजिए, बस आपकी जो परीक्षा है, आपका जो जेआरएफ है वो 2021 में निश्चित है कि होना चाहिए। तो ये थी Rasakhan और meera के संबंध में कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें जो जो मैंने आपको बता दी हैं। अगर आपको लगता है कि इसके अलावा कुछ अन्य जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो हमसे कहीं ना कहीं छूट गई हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर उनको बता सकते हैं ताकि हर एक विद्यार्थी तक सही तरीके से सही जानकारी उपलब्ध हो सके। फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।